Hello friends, welcome to Exampur IAS English medium channel. मैं अरुण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Exampur IAS English medium channel पर। दोस्तों, सैटरडे को छुट्टी थी, मतलब संडे को छुट्टी पे था, क्लासेस नहीं हुई। एनीवेज, हम लोग चीज़ों को कनेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे और जो भी लोग हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं सबसे पहले वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक तुरंत से तुरंत पहुंच सके। बाकी ज़्यादा से ज़्यादा आप इस सेशन को लाइक एंड शेयर करिए ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये सेशन पहुंच सके। बीपीएससी एग्जाम अब नज़दीक धीरे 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 आते जा रहा है। 30 अप्रैल को एग्जाम होना है। BPSC 67 prelims is going to be conducted on thirtieth April और उसकी प्रिपरेशन जो है वो अब और जोरों शोर से होनी चाहिए, ठीक है। तो बिना डिले किए, बिना रुके, बिना झुके बस आगे बढ़ते जाना है, ठीक है। ऐसा थोड़ा भी हताश नहीं होना है कि अब समय नहीं है, अब हम क्या करें, अब कुछ हो नहीं सकता है। इन सब चीजों के पचड़ों में बिना पड़े हमें अपने प्रिपरेशन को और धार देते जाना है। आपको एक बात बताते चलूं कि अभी भी देर नहीं हुआ है भाई, अभी भी अगर आप चाह दें तो एग्जाम निकालना बहुत ही आसान है। तो चलिए फटाफट आप लोग हमारे साथ जुड़ जाइए और देखते हैं जिंदगी विद देसी तड़का। हेलो, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। फटाफट ऑन टाइम आप लोग जुड़ते चलिए, क्योंकि बीच में मुझे लग रहा है कि सैटरडे तक क्लास चलती है, संडे को थोड़ा सा एक गैप क्या आ जाता है, आप लोग थोड़ा सा ढीले होते जा रहे हैं, नहीं? क्योंकि अभी तक तो लोग वेटिंग में दिखते थे, अब संडे के बाद जो पहला दिन मंडे का आता है वो थोड़ा सा लगता है कि अभी। Sam ji, very good evening to you, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। चलिए फटाफट जुड़ते जाइए आप लोग। आज हम लोगों ने अगर बात करूं मैं बिहार agriculture and industry की, तो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में आज हम वैसे तीसरा पार्ट देख रहे हैं। पहला पार्ट तो बहुत थोड़ा सा ही देख पाए थे, दूसरे पार्ट में हमने डिटेल डिस्कशन किया और आज इंडस्ट्रीज वगैरह हम लोग वाइंड अप कर देंगे, उसको देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए फटाफट आप लोग जुड़िए, फिर मैं क्लास को आगे बढ़ाऊं। एनीवे, जो लोग बाद में जुड़ेंगे फिर वो उनको रिवाइज करना होगा। हम लोग अपना सेशन आगे बढ़ाते हैं। आपको बताते चलूं कि अभी स्कॉलरशिप आया हुआ है Exampur की तरफ से, ड्रीम फोर फाइव कोड आप लोग यूज करके कोई भी कोर्स लेंगे तो 45% का डिस्काउंट मिलेगा, प्लस उसमें आपको चांस भी मिलेगा कि आपका 100% कैशबैक हो जाए, उसके रिलेटेड भी आपको चांस मिलना है। तो अगर आपको परचेस करना हो कोर्स तो ड्रीम फोर फाइव कोड अब आपको 10 फरवरी तक आप यूज करके डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग अपने कोर्स की ओर बढ़ते हैं।
हमने ये क्वेश्चंस वगैरह कर लिया है। ऑल राइट, 80 नंबर क्वेश्चन तक हमने देखा था। उसके बाद agriculture and industries में एग्रीकल्चर ऑफ बिहार के बारे में हमने डिस्कशन कर लिया था। एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स की हमने बात की थी, चार जोन बेसिकली तीन है, एक दो और ये साउथ वाला जोन आपका तीसरा है जो कि दो भाग में बटा है, थ्री ए और थ्री बी। ऑफिसर बिटिया very good evening to you. फिर उन चारों जोन्स को हमने एक एक करके देखा था। सॉइल कौन से कौन से टाइप के सॉइल जो है किस जोन से एसोसिएटेड हैं, इसके बारे में भी हमने डिटेल देखा था। Agroclimatic zone three and four, all right. फिर हमने एग्रीकल्चर क्रॉपिंग पैटर्न देखा था कि rice wheat cropping system occupies more than 70% of the gross cropped area, मतलब चावल और गेहूं। फन फन एकेडमी बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। चावल गेहूं 70% से ज्यादा ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया एक्वायर करते हैं, ये चीजें भी हमने देख लिया था। इंपॉर्टेंट क्रॉपिंग सीक्वेंस के बारे में हमने बात की थी, zone one, zone two, zone three के इंपॉर्टेंट क्रॉपिंग पैटर्न भी हमने देख लिया था। उसके बाद क्रॉपिंग सीजन आया था हमारा, खरीफ क्रॉप के बारे में हमने बात किया था, रबी क्रॉप हमने देख लिया था। अब हम बढ़ेंगे आगे, तो चलिए देखिए एक पोस्टर लगा हुआ है यहाँ पे, ये मेरा ही फोटो है यहाँ पे लगा हुआ है। तो आपको एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं बताते चलूं। Sixty seventh BPSC prelims Sanjeevani batch marathon ancient history MCQ practice previous year 1994 to 2020 कब होना है? 13 फरवरी सुबह 11 बजे। तो 13 फरवरी सुबह 11 बजे संडे को आप हमसे जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। उन्नीस सौ चौरानवे से 2020 तक बीपीएससी में जितने भी एंशिएंट हिस्ट्री से क्वेश्चन आए हैं वो सारा का सारा मैं कवर करने वाला हूं। 111 क्वेश्चन हैं वैसे तो, देखते हैं कितना, अगर आप लोग साथ देंगे, थोड़ा तेजी से हम लोग चलेंगे तो उस दिन 3 घंटे में मान के चलिए कि 111 क्वेश्चन हम लोग कवर कर लेंगे। अगर हम लोग 35-35 का एवरेज लेके चलते हैं कि भाई एक घंटे में 35, दूसरे घंटे में 70 तक और तीसरे घंटे में 35 क्या 40 लेके चलना पड़ेगा, ठीक है, 40 38, इस हिसाब से 38 के आसपास लेके चलेंगे तब हमारा काम हो पाएगा। ऑलराइट, तो देखिए 38 से 40 क्वेश्चन तेजी से थोड़ा करेंगे। एक क्वेश्चन पे अगर हम लोग डेढ़ मिनट का समय देंगे तो तीन घंटे में हम उन्नीस सौ चौरानवे से 2020 तक का 111 क्वेश्चन जो है उसको पूरा देख लेंगे। एक से डेढ़ मिनट समय दिया जाएगा, फटाफट आप लोग आंसर करेंगे। मैं थोड़ा तेजी से बढ़ूंगा ताकि एंशिएंट वाला पार्ट हमारा हो जाए, फिर मैं मिडिवल लेके आऊंगा, मॉडर्न लेके आऊंगा, bihar special लेके आऊंगा और उसके बाद प्रैक्टिस जो मैं क्वेश्चन बना रहा हूं वो लेके आऊंगा। पहले प्रैक्टिस जोन में जाने से पहले प्रीवियस ईयर उन्नीस सौ चौरानवे से 2020 तक हम लोग देख लिया जाएगा। ऑल राइट, वैसे यूट्यूब पे आप जाएंगे तो कहीं ना कहीं तो आपको मिल जाएंगे प्रीवियस ईयर, नो इश्यूज, लेकिन एक सुनते जाना और एक लाइव टू लाइव डिस्कस करना, आंसर देना, उसका मजा कुछ और होता है। ठीक है, तो आप लोग जुड़ना बिल्कुल ना भूलिएगा, हो जाएगा सर। चलिए आप लोग थोड़ा देखिए उसमें तेजी से निकलेंगे, ठीक है, बहुत ज्यादा डिटेल डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि लक्ष्य रहेगा कि 111 पूरा करना है। तो ये मत सोचिएगा कि हम क्यों तेजी से जा रहे हैं भाई, ऐसा हमें वो पूरा करना है तीन घंटे में एनी how. दूसरे जगह मैं जैसा बोल रहा हूं यूट्यूब पे मौजूद होगा, नो इश्यूज, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मैं पहली बार कर रहा हूं, लेकिन मेरे स्टूडेंट्स मेरे साथ प्रैक्टिस कर लें, मुझे हो जाए कि मैंने करवाया है, मैं भी वो सेटिस्फैक्शन चाहता हूं। ठीक है, चलिए अब इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हम लोग स्टार्ट करते हैं। फन गुड इवनिंग शेखर जी, आपका भी स्वागत है। फन एकेडमी जी की तरफ से थम्स अप मिल रहा है कि हो जाएगा सर। तेरह फरवरी ग्यारह बजे वो सेशन मैं लेके आऊंगा। आप लोगों को बार बार ये पीपीटी जो स्लाइड है कहीं ना कहीं देखने को मिलते रहेगा ताकि आपको याद रहे। ठीक है, चलिए तो इंपॉर्टेंट क्रॉप हमने देखना स्टार्ट किया था। सबसे पहले राइस की हमने बात कर ली थी, फिर वीट पे आके हमारा क्लास खत्म हुआ था, तो राइस से स्टार्ट कर देते हैं भाई कि मेन सीरियल क्रॉप बिहार का क्या है, राइस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप है बिहार का। <clears throat> Two crops are grown, Aus summer crop and Aman winter crop. Alright, maximum area, ये सारी चीजें दोबारा रिपीट नहीं करूंगा। प्रोडक्टिविटी वगैरह के बारे में आप लोगों ने भी इनपुट किया था, चीजों को मैंने बहुत अच्छे से समझा दिया था कि मैक्सिमम एरिया होना अलग चीज है, मैक्सिमम प्रोडक्शन होना अलग चीज है और मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी होना अलग चीज है। ठीक है, तो मैक्सिमम एरिया आपका मधुबनी, औरंगाबाद और रोहतास का है। मैक्सिमम प्रोडक्शन अरवल, औरंगाबाद और वेस्ट चंपारण का है। वहीं मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी की बात करें तो अरवल, रोहतास और शेखपुरा का है। जब डिफरेंसेस मैं बता रहा था तो, तो थोड़ा क्लास खींच गया था, इसलिए अब उसको रिपीट नहीं किया जाएगा। अगर फिर से कोई लोग नए जुड़ रहे हैं तो उसको आप लोग एक बार बैक जाके पिछला वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है, फिर हमारी बात हुई थी वीट के बारे में। वीट के बारे में the best suited is sandy soil having capacity to retain moisture. Ganga Diara and Bagmati plains are the most important. ये दियारा ताल रीजन के बारे में मैंने आपको बताया था। दियारा मतलब जो ताल रीजन होता है उसको दियारा भी कहा जाता है। मैक्सिमम एरिया में रोहतास, आपका ईस्ट चंपारण और औरंगाबाद आ जाता है, जबकि मैक्सिमम प्रोडक्शन में रोहतास, कैमूर और सिवान आता है। मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी में जहानाबाद, पटना और गया। तो वीट तक हमने देखा था, उसके बाद हमारी क्लास वहां पे रुक गई थी, तो उसके हम आगे बढ़ेंगे। ऑलराइट, चलिए तो देखते हैं आगे कौन सा है।
बताते चलूं इंपॉर्टेंट बात की जो आपका बिहार का इकोनॉ बजट सत्र है, बिहार का बजट सत्र आपको बताते चलूं, वो आपका स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी से और ये चलेगा आपका थर्टी फ़र्स्ट मार्च तक। बजट सत्र जो बिहार का है ये 25 फरवरी से स्टार्ट होकर 31 मार्च तक चलने वाला है। 25 फरवरी को आपका इकोनॉमिक सर्वे आएगा, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे जो है बिहार का 25 फरवरी को आना है और 28 फरवरी को आपका बजट आना है। 28 फेब को आपका बजट आना है। अब इसमें बात ऐसी है, मान लीजिए 23 जनवरी को पेपर होता तो हमारे लिए सिर्फ 2021 वाली चीजें इंपॉर्टेंट होती, लेकिन अब क्या है कि पेपर अप्रैल में जा रहा है, 30 अप्रैल को है, तो मेरा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि 25 फरवरी को जो इकोनॉमिक सर्वे आएगा और 28 फरवरी को जो बजट आएगा बिहार का, इसका भी मैं आपके सामने प्रेजेंटेशन लेके आऊं, जो मेन इंपॉर्टेंट चीजें हैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो मैं ये सोच रहा हूं कि जैसे ये 25 फरवरी को इकोनॉमिक सर्वे आना है, 28 फरवरी को बजट आना है, तो उसमें किया क्या जाएगा कि जो पिछला वाला बजट और इकोनॉमिक सर्वे है उसको भी हम लोग छोड़ेंगे नहीं, उसको भी हम लोग शॉर्ट में, उसको भी हम लोग शॉर्ट में एक बार 25 फरवरी से पहले देख लेंगे। ये 25 फरवरी को आ रहा है तो भाई हम 25 फरवरी से पहले अपना पिछला वाला बजट और इकोनॉमिक सर्वे एक बार शॉर्ट में डिस्कस कर लेंगे कि बाई चांस भूले भटके वहां से कुछ उठता है तो वो भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। क्योंकि भाई वो 2021 का है, ये तो पेपर टलते टलने लगा पेपर तब ना अप्रैल तक गया, नहीं तो फिर वो भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट। मान लीजिए 23 जनवरी को ही पेपर होता तब तो क्वेश्चंस आपके पिछले वाले बजट से ही पूछे जाते, तो 25 फरवरी से मैं कुछ प्लान करके उसको निपटा दूंगा और फिर जब ये 25 को इकोनॉमिक सर्वे, 28 फरवरी को बजट आ जाएगा तो 1-2 मार्च को मतलब कंसोलिडेट करके उसका प्रॉपर स्टडी करके आपके सामने मैं इकोनॉमिक सर्वे और बजट जरूर लाऊंगा। चलिए अब 22 फरवरी का कह रहे हैं, मैंने अभी हिंदुस्तान टाइम्स में देखा था तो मुझे न्यूज उस पर दिखा था कि भाई ये 25 फरवरी को जो अभिभाषण वगैरह है उसके लिए स्वीकृति मिली है कि 25 फरवरी को इकोनॉमिक सर्वे आएगा और 28 को बजट आएगा, ऐसा मतलब मैंने न्यूज़पेपर में देखा था तो वहां से मैं बता रहा हूं। अब आप जैसे फन एकेडमी बता रहे हैं कि 22 फरवरी को आना है, इन केस 22 फरवरी को आ जाता है, मतलब जब भी आएगा हम लोग 20 फरवरी से पहले, 20 फेब से पहले क्या करेंगे, अपना प्रीवियस वाला देख लेंगे, प्रीवियस वाला 20 फरवरी से पहले देख लेंगे और उसके बाद अगर 22 को आता है तो ठीक है, वरना 25 28 को आता है तो वो भी ठीक है। हम लोग 20 फरवरी से पहले उसको देख लिया जाएगा। मैंने न्यूज़पेपर में जैसे पढ़ा, आज ही मैं जब बजट के लिए प्रिपरेशन वगैरह कर रहा था तो उसी में न्यूज़ फ्लैश हुआ कि भाई अभिभाषण की स्वीकृति मिली है कैबिनेट से कि 25 को इकोनॉमिक सर्वे लाया जाए, 28 फरवरी को बजट पेश किया जाए। ये चीज उसमें लिखी हुई थी कि बजट सत्र जो है वो 25 फरवरी से 31 मार्च का होने वाला है, ऐसी न्यूज थी तो मैं आपके साथ डिस्कस कर लिया, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं फन एकेडमी जी, कंफर्म नहीं है ऐसे क्या कोई दिक्कत नहीं है, 22 को आ जाए 21 को आए, हम लोग पहले ही, आज क्या तारीख है, आज मान लीजिए 7 तारीख है, तो मैं 10-11 तारीख को ही मैं पुराना वाला बजट और इकोनॉमिक सर्वे इसी हफ्ते करवा दूंगा। चलिए इसी हफ्ते कर लिया जाएगा, ठीक है। आयुष कुमार जी बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में, very good evening to you. Ayush ji ने भी ये ऑफलाइन कमेंट दिया था, जैसे आप लोग कमेंट दे रहे हैं फॉरेस्ट रिपोर्ट की बात, इकोनॉमिक सर्वे और बजट की बात, प्लस जो कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का आप लोग टॉपिक दे रहे हैं उसी का जब मैं सॉल्यूशन निकाल रहा था क्या कैसे करवाना है, तभी मैंने पेपर में ऐसे पढ़ा कि जो बजट सत्र है 25 फरवरी से 31 मार्च होने वाला है, 25 को इकोनॉमिक सर्वे और 28 को बजट आएगा। तो ये नया वाला लेटेस्ट वाला है, उससे पहले इसी हफ्ते में मैं पुराना वाला एक बार आपके सामने पेश कर दूंगा। 20, मैंने कहा कि 20 फरवरी से पहले मैं प्रीवियस वाला कर दूंगा, कोशिश करूंगा कि 10-12 फरवरी से पहले ही मेरा स्लाइड वगैरह बन जाए तो आप लोग के साथ शेयर कर लूं, क्योंकि अगर एग्जाम 23 जनवरी को ही होता तो पुराने वाले बजट से क्वेश्चन पूछे जाते। तो एक नजर हम लोग पिछला भी देखेंगे। मैं रेडी हूं रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, तो आप भी तैयार रहिएगा। एक बार पीछे वाला देख लेंगे और जब ये नया वाला आएगा 25 फरवरी और 28 फरवरी को, तो मार्च के फर्स्ट वीक में उसको भी कवर कर लिया जाएगा। हमको दो बजट कवर करने हैं, प्रीवियस वाला भी हम कम से कम एक नजर तो जरूर डाल लें ताकि वहां से कुछ पूछ ले तो भी हमारा आंसर गलत ना हो, ठीक है। तो मैं जब प्लान कर रहा था आप लोगों का, तभी मैं न्यूज में देखा कि भाई मैं सर्च कर रहा था कि बिहार का इस बार का बजट वजट कब आएगा, तभी मुझे उसमें देखने को मिला 25 फरवरी और 28 फरवरी का डेट, ठीक है। मैं दोनों कवर करवाऊंगा, पिछला वाला भी एक बार और नया वाला जो आएगा उसको भी दोनों मैं कवर करवाऊंगा। पिछला वाला पहले ही करवा दूंगा और नया वाला तो भाई बजट मैं मार्च फर्स्ट वीक में आप लोगों का नया वाला बजट कवर करवाऊंगा। ये सारी चीजें मैं डिटेल देख रहा था। फिर जो बिहार के एक्सप्रेसवेज हैं उनके भी डिटेल्स मैंने निकाले, भाई कैसे कौन सा कहां से कहां तक वो अपना बना रहा हूं, तो उसको मैं आप लोग के साथ जरूर शेयर करूंगा, ठीक है। बजट को लेके परेशान बिल्कुल मत होइएगा, वो मैं दोनों का दोनों करवाऊंगा, पिछला वाला भी और नया वाला भी। बस जो भी हो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, जो लोग जुड़ रहे हैं ये चीज आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। और उस दिन पूरा साथ देना है। 13 फरवरी को प्रीवियस ईयर पेपर उन्नीस सौ चौरानवे से 2020 का पूरा एंशिएंट हिस्ट्री में जितने क्वेश्चन बीपीएससी ने पूछे हैं 111 क्वेश्चन है, वो 111 क्वेश्चन हमें तीन घंटा में कंप्लीट करना ही करना है। कब? तेरह फरवरी संडे के दिन, ठीक है? चलिए बढ़ते हैं हम, अब मेज की बात करते हैं, ठीक है? चलिए फन एकेडमी जी, कोई <coughs> बात नहीं, मैं आप लोगों से, मैं नहीं चाहता हूं कि सिर्फ मैं नया वाला डिस्कस करूं, ठीक ना, हम दोनों करके चलेंगे भाई। पूछ, पिछला वाला भी पूछना है पूछ लो, वहां से भी कुछ ना कुछ पूछोगे तो बता दिया जाएगा। बात करते हैं मेज की, ठीक है। अब आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक में। आप लोग जो ऑफलाइन कमेंट किए थे ना, तो मैं एक डायरी रखा हूं, उस डायरी में नोट कर रहा था कि हाँ मुझे क्या-क्या कराना है, और अपना सर्च कर रहा था कि भाई कब बजट आ रहा है, कहां से क्या, मैं फ्रैंकली बता रहा हूं, तो उसमें अपना नोट कर रहा था, इसीलिए आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूं। वो जो कमेंट आपने लोगों ने ऑफलाइन किया था आयुष जी वगैरह, तो उसका मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है। चलिए बहुत बढ़िया निखिल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। मैराथन में तो रहना ही है, जब इतना मेहनत मैं कर रहा हूं। अब आप बताइए एंशिएंट का जो 111 क्वेश्चन वो सब मुझे तो बनाने ही पड़ेंगे ना, पीपीटी स्लाइड पे एग्जाम में पूछ लिया गया है, मैं तो उसके लिए मेहनत करूंगा ना, फिर यहाँ तीन घंटे खड़ा भी रहूंगा। तो आप लोग बस साथ दीजिए, मैं जितना मेहनत होगा सब कर लिया जाएगा, ठीक है। इस संडे को मैं छुट्टी नहीं ले रहा हूं, इस संडे को छुट्टी नहीं ले रहा हूं, ठीक है। चलिए मेज के बारे में बात करते हैं। Light clay soil is best for maize, example Bal Sundari soil. Maximum area कहां पे है? खगड़िया का है। और मैक्सिमम प्रोडक्शन आपका होता है Katihar, Madhepura, Khagaria. Alright, maximum production Katihar, Madhepura और खगेड़ी, खगड़िया में। मेज मकई समझ रहे होंगे आप लोग। मैक्सिमम प्रोडक्शन की बात करें तो कटिहार का नाम आता है, ठीक है। और एक चीज, हाँ, मिनरल रिसोर्सेज वगैरह भूला नहीं हूं, सब करवाऊंगा। इंडस्ट्रीज खत्म होगा उसके बाद wild life sanctuary, wild life sanctuary खत्म होगा तो आपका मिनरल्स, मिनरल्स वगैरह खत्म होगा तो टूरिज्म, सब करवाऊंगा। सारा प्लान मैंने अपना चॉकआउट कर लिया है, ठीक है। चलिए तो थोड़ा सा अब तेजी से बढ़ा जाए, इसको आप लोग देखते हुए चलिए कि भाई लाइट क्ले सॉइल इसके लिए बेहतर होता है। जनरली क्वेश्चन जो पूछ लेता है, मैक्सिमम एरिया आपका खगड़िया है, मैक्सिमम प्रोडक्शन कटिहार, मधेपुरा और खगड़िया से आता है। प्रोडक्टिविटी की बात करें तो कटिहार आपका प्रोडक्टिविटी में अभी नंबर वन पे है। ये छोटे-छोटे हैं, मेन राइस और वीट था, तो इनको हम तेजी से थोड़ा देखते हुए चलते हैं। जूट, जूट की अब बात करेंगे। Jute, Bihar rank second in jute production after West Bengal. West Bengal के बाद आपका बिहार सेकंड पोजीशन पे आता है जूट प्रोडक्शन के मामले में। जूट प्रोडक्शन के मामले में बिहार का रैंक सेकंड है। फर्स्ट पे कौन सा है? वेस्ट बंगाल। फर्स्ट पे आपका वेस्ट बंगाल है और सेकंड पे आता है बिहार। अब देखिए बिहार अगर सेकंड पे आता है तो लॉजिक अगर लगाएंगे तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में प्रोडक्शन होगा, वही डिस्ट्रिक्ट जो कि आपके वेस्ट बंगाल से अटैच्ड होंगे। आपके तीन डिस्ट्रिक्ट अटैच्ड हैं, किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार। तो देखिए, it requires alluvial soil with large amount of rainfall. तो रेनफॉल किस डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है हमारे बिहार में? किशनगंज, जो कि सबसे ईस्ट में लोकेटेड है। किशनगंज में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होगा। Very good evening to you Ganit Kumar ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका। Major district for jute production Kishanganj and Purnia, जो आपके वेस्ट बंगाल से अटैच्ड हैं। अगर मान लीजिए इसमें जूट वाले में आप सोचेंगे कैसा क्वेश्चन आ सकता है, तो दे, दे देगा कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में प्रोडक्शन बहुत बेहतर होता है, उसमें रोहतास, औरंगाबाद, किशनगंज, पूर्णिया और none of the above more than one दे देगा तो ई ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहां डिस्ट्रिक्ट दो हैं, किशनगंज है और पूर्णिया है, जहां पे जूट प्रोडक्शन बहुत होता है। जी बिल्कुल, बांग्लादेश वो सबसे हाईएस्ट है, बांग्लादेश आपका सबसे हाईएस्ट प्रोड्यूसर है। ये वर्ल्ड वाली भी बातें, मिनरल वाली बातें, उसका भी पूरा टेबल चार्ट देखा जाएगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन बिहार में आया था एक बार वेनेजुला के रिले-, रिलेटेड, ये नेचुरल ऑयल रिजर्व्स वगैरह के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। और जो आयुष जी हैं, इनकी ज्योग्राफी वैसे भी तगड़ी है भाई, ज्योग्राफी ऑप्शनल है, तो चलिए हम लोग वो सारी चीजें भी जो BPSC PRELIMS के हिसाब से जो वर्ल्ड ज्योग्राफी की बात होती है वो भी देखेंगे। अभी जो चल रहा है उसको ध्यान दे लें, लेकिन हाँ इसका मतलब ये नहीं है कि आप इनपुट नहीं दे सकते हैं, आप अपना इनपुट देते रहिए, उसको हम लोग एज अ ग्रुप में हम स्टडी कर रहे हैं, इतना समझिए कि मैं भी स्टूडेंट हूं, हम स्टडी कर रहे हैं, आपस में इनपुट देते रहिए। चलिए जूट के बाद पल्सेस की बात करें तो अरहर, ग्राम, उड़द, मसूर, मूंग and khesari are grown in this state. Maximum area अगर बात की जाए तो कहां पे ये मैक्सिमम एरिया में इसका दिया जाता है? पटना, औरंगाबाद और मुजफ्फरपुर मैक्सिमम एरिया के मामले में। मैक्सिमम प्रोडक्शन के मामले में पटना, औरंगाबाद और नालंदा आता है मैक्सिमम प्रोडक्शन के मामले में। लेकिन बात अगर प्रोडक्टिविटी की होती है तो वहां पे आपका कैमूर का प्रोडक्टिविटी बढ़ जाता है, कैमूर का प्रोडक्टिविटी बढ़ जाता है। Bihar is known for its litchi and mango production. Pulses के बाद लीची और मैंगो प्रोडक्शन के लिए भी बिहार जाना जाता है। मुजफ्फरपुर की लीची तो भाई बहुत फेमस है, इस पे तो बिहार में मतलब भोजपुरी में गाने भी बने हुए हैं, है ना।
जी बिल्कुल, इस पे क्वेश्चन आया था आयुष जी, ठीक है, प्रीवियस ईयर में इस पे क्वेश्चन आया हुआ था। Lake Caribe in Venezuela has the highest oil reserve in South America as well as in the world. इस पे क्वेश्चन आ चुका है, कंट्री का नाम दिया था वेनेजुला, उसका आंसर था। एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है कौन से वाले सिक्सटी फिफ्थ में कि फोर्थ में, लेकिन इतना दिमाग में रह जाता है कि अच्छा मैंने कहीं पढ़ा है, ये क्वेश्चन बीपीएससी में आया था, इतना दिमाग में रह जाता है, तो एग्जैक्ट नहीं बता सकता हूं, बट ये क्वेश्चन आया हुआ था। Bihar is known for its litchi and mango production, जैसा आप जानते हैं गाने वाने भी बने हुए हैं। Litchi of Muzaffarpur is famous all over India. Muzaffarpur की भाई लीची जो है पूरे इंडिया में फेमस है, लीची के लिए मुजफ्फरपुर जाना जाता है। थोड़ा सा छोटे मोटे क्रॉप जो बचे हैं उसके बाद हम इरिगेशन सिस्टम के बारे में बात करते हैं। इरिगेशन वाला जो सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इरिगेशन के बारे में अब हम डिटेल में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि इरिगेशन का क्या हिसाब किताब बिहार में है। आपने देखा था कैनाल वाला बात कब आया था, 1869 में सोन कैनाल बनने की वजह से जो रोहतास वाला डिस्ट्रिक्ट है वहां पे काफी हद तक जैसे इरिगेशन का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया था। तो इरिगेशन के बारे में देख लेते हैं। इरिगेशन पोटेंशियल की अगर बात की जाए तो irrigation potential of Bihar is very high but utilization is very low. Utilization काफी कम है, ठीक है, यूटिलाइजेशन जो है वो काफी कम है। मैं कमेंट बॉक्स को मतलब बार-बार इन केस देख के ना रिपीट कर सकूं तो जो भी स्टूडेंट्स हैं आप लोग कमेंट्स इनपुट सारा ध्यान से देखते रहिएगा, ठीक है, जैसे जो भी कमेंट्स आता है आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। इरिगेशन पोटेंशियल ऑफ बिहार, भाई पोटेंशियल बहुत हाई है लेकिन अगेन यूटिलाइजेशन जो है वो उतनी अच्छी नहीं है। Proper irrigation help in raising agriculture production thus bettering the lives of people. ये तो एक यूजुअल सा पॉइंट है, प्रॉपर इरिगेशन सिस्टम होगा तो ऑब्वियस सी बात है प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो आपका ज्यादा भाई बिकेगा माल, ज्यादा बिकेगा तो आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, आपके पैसे आएंगे, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा। ये सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। वही यूपीएससी कहता है जब भी हमारा आंसर राइटिंग सिस्टम होता है वो कनेक्ट हम कैसे करते हैं उस पर निर्भर करता है। Bihar also receives fair amount of rainfall. ऐसा नहीं है कि बिहार में बहुत कम बरसात होती है, इस टाइप का कुछ नहीं है। There is however uneven distribution of both irrigation facility and rainfall across various district. Bihar में इरिगेशन फैसिलिटीज अगर देखा जाए तो कुछ एरिया में बहुत बढ़िया है, कुछ एरियाज में गड़बड़ है। बरसात की भी बात की जाए तो कुछ एरिया में अच्छा बरसात होता है, कुछ एरिया में कम बरसात होता है। आपको भी पता है कि रेनफॉल का इवन डिस्ट्रीब्यूशन तो इंडिया में भी नहीं है, अनइवन है, कहीं ज्यादा कहीं कम, ये सारी चीजें तो होनी ही हैं।
The share of irrigation by canal is 37%. Canal नहर की अगर बात की जाए तो 37% इसका शेयर बनता है। हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है रोहतास, उसमें भी मैक्सिमम डिपेंडेंसी ये कैनाल इरिगेशन पे ही है हम लोगों का। ट्यूबवेल इज 30%। ट्यूबवेल जो आपके अपने पिक्चर में देखा था, ट्यूबवेल लगा हुआ था, खेतों में लगा रहता है। ट्यूबवेल का बड़ा मजा ही अलग है, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे। West Kosi canal, Threver canal and Tirhut canal are located on river Kosi, ठीक है। एक चीज ध्यान रखिए कि कैनाल का परसेंटेज, ट्यूबवेल का परसेंटेज थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए चलना है, ठीक है। ट्यूबवेल में बड़ा मजा आता था, ट्यूबवेल जो खेत में हम लोग क्या कैनाल की फैसिलिटी है, इसके बावजूद कुछ खेतों में ट्यूबवेल दिखता था तो सबसे मजा आता था भाई, डायरेक्ट उतना ज्यादा पानी निकल रहा है ट्यूबवेल से और वहां पे नहाने में बड़ा मजा आता था। While well and ponds account for 30%, almost 3/4 of the canal irrigated area is in South Bihar. Even मेरा डिस्ट्रिक्ट जो है वो साउथ बिहार में पड़ता है। तो अगर आप कैनाल इरिगेशन सिस्टम की बात करेंगे तो कैनाल से इरिगेटेड एरिया का जो मेन लोकेशन है साउथ बिहार में 3/4 है। 3/4 कैनाल जो साउथ बिहार है, अगर देखा जाए कि भाई चार जगह कैनाल इरिगेशन से खेत में, खेत को इरिगेट किया जा रहा है, तो उस चार जगह में से तीन जगह आपको साउथ बिहार में मिल जाएंगे। साउथ बिहार में आपको तीन जगह मिल जाएंगे। ऑल राइट, तो canal irrigation area is in South Bihar, 3/4, तीन चौथाई। अब बात करते हैं सोन कैनाल की। सोन कैनाल पे अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। रियांश जी बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में, very good evening to you. जो कैनाल इरिगेशन हमने देखा, अब थोड़ा सा डिटेल देख लिया जाए। सोन कैनाल की बात की जाए तो eastern Son canal taken out from Barun, Barun ध्यान रखिएगा, बारून से निकाला गया है, irrigates Patna, Jehanabad, Aurangabad and Gaya district. कौन सा? ईस्टर्न सोन कैनाल की बात हो रही है। It is taken out from Barun, it irrigates Patna, Jehanabad, Aurangabad and Gaya. Western Son canal की बात की जाए तो it has been taken out from Tisri, it irrigate Ara, Buxar and Rohtas. Rohtas, ठीक है, हमारा जो है तीसरी से निकाला गया है, वेस्टर्न सोन कैनाल से हमारा एरिया इरिगेट होता है। देखिए इस चीज को जी बिल्कुल आयुष जी, आप बिल्कुल सही हैं। इवन जो मेरा विलेज पड़ता है, मतलब इतने सारे कैनाल्स हैं, इस वजह से काफी हरियाली देखने को मिलती है और बहुत मजा आता है। कैनाल्स ऐसे ऐसे मतलब किनारे बैठ लो, ठंडी हवा चलती है। कैनाल्स बहुत ज्यादा हैं। मैं तो अपने छोटे से गांव के बारे में बात करूं, रोहतास डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो ये कैनाल्स वहां पे आप देखिए, western Son canal has been taken out from Tisri, it irrigate Ara, Buxar and Rohtas. मैं जो स्लाइड्स पढ़ा रहा हूं इसका जो पीडीएफ जाएगा, इसमें देखिए सोन कैनाल, कोसी, मैं काफी डिटेल में जितना हो सके डिटेल में जाने का प्रयास किया हूं, तो आप लोग प्लीज जो भी पीडीएफ जाएगा उसको देखिएगा। पीडीएफ चूंकि ये कंटिन्यूटी में है, जो कंप्लीट होता है तो ये जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा डिले हो रहा है। कोसी कैनाल के बारे में बात करते हैं। Two canals took out from Hanuman Nagar reservoir. कहां से? हनुमान नगर रिजर्वायर की बात हो रही है। East, eastern Kosi canal irrigate Purnia, Madhepura and Saharsa. Madhepura जब नाम आता है पप्पू यादव का जो इमेज है वो मुझे दिखने लगता है, ठीक है। चलिए अशफाक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। Very good evening to you, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी क्लास में। चलिए तो देखते हैं हम two canals taken out from Hanuman Nagar reserve reservoir. Kosi की अगर बात होगी कोसी कैनाल की तो आप हनुमान नगर रिजर्वायर को भी याद रखेंगे। ईस्टर्न कोसी कैनाल पूर्णिया, पूर्णिया पे भी देखिए लेट सुशांत सिंह राजपूत थे, तो जब उनके बारे में न्यूज आई थी तो नहीं होता है जैसे मैं बोल रहा हूं कि पप्पू यादव का तुरंत से इमेज आ जाता है कि अच्छा वो मधेपुरा से खड़े होते हैं। तो पॉलिटिशियंस ऐसे अटैच, गोपालगंज की बात आती है तो लालू प्रसाद यादव जी का भाई से आ जाता है, बख्तियारपुर सुनता हूं तो नीतीश कुमार, मतलब चीजें ऐसे आ जाती है दिमाग में। Purnia, Madhepura and Saharsa. Western Kosi canal की बात करें तो ये दरभंगा डिस्ट्रिक्ट को इरिगेट करता है। किसको? दरभंगा डिस्ट्रिक्ट को ये इरिगेट करता है। कौन सा? वेस्टर्न कोसी कैनाल। अब देखिए, ऑब्वियस सी बात मैं ये आपको बार बार रिपीट कर रहा हूं, मैं नाम नहीं लूंगा, आप खुद स्वयं जानते हैं। आप यूट्यूब चैनल्स पे काफी सर्च करिए, कोई इश्यूज नहीं है। एमसीक्यू सेशन हर जगह मिलेंगे, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस होगा। थियरी आपको मैं लेके आ रहा हूं, तो आप लोग थियरी भी ध्यान से करिए, यह आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगा, ठीक है। नहीं तो मैं भी सिर्फ एमसीक्यू करवा सकता था, बट ये भी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इसके पीछे भी मेहनत कर लेता हूं। टू कैनल्स की बात हमने कर ली, कोसी वाला और सोन वाला। अब बढ़ते हैं हम आगे, देखते हैं आगे क्या कुछ रखा है भाई। अब गंडक कैनाल के बारे में बात करेंगे। अब इरिगेशन जब बात कर रहे हैं तो मैं जितना हो सके उतना आपके लिए स्टफ लाया हूं, आप बस मेरे साथ पढ़ते चलिए। गंडक कैनाल की बात करें तो देखिए Gandak canal, two canals took out from dam at Valmiki Nagar. Dam at Valmiki Nagar, Valmiki Nagar अगर बात की जाए तो वेस्ट चंप, तुरंत अपने दिमाग में लाना है, west Champaran. Valmiki tiger reserve की बात करें तो इकलौता national park of Bihar, इकलौता national park of Bihar. Saran canal irrigate Saran, Gopalganj and Siwan. इसमें आपका सारण, गोपालगंज और सिवान आ गया। जैसा मैंने बताया गोपालगंज से भी किसी पर्सनालिटी का नाम आता है, सिवान से भी मेरे दिमाग में किसी पर्सनालिटी का नाम आता है, सिवान से भी किसी पर्सनालिटी का नाम मेरे दिमाग में क्लिक करता है। चलिए अभिनव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। तिरहुत कैनाल की बात करें तो it irrigate Muzaffarpur, Vaishali and East Champaran. कौन सा कौन सा? मुजफ्फरपुर, वैशाली एंड ईस्ट चंपारण को कौन इरिगेट करता है? आपका तिरहुत कैनाल। ठीक है, अब बात होगी त्रिवेणी कैनाल की। Triveni canal it is taken out from Gandak river at Triveni, और ये किसको इरिगेट करता है? It irrigate West Champaran district. Triveni canal की अगर हम बात करें तो ये आपके गंडक रिवर से निकाला गया है एट त्रिवेणी, और वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट को ये इरिगेट करता है। किसको? वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट को इरिगेट करता है। कमला कैनाल, कमला कैनाल को अगर आप देखेंगे तो it is taken out from Kamla river in Darbhanga. कहां पे? कमला रिवर इन दरभंगा। ये नहर कमला रिवर दरभंगा से निकलता है। It irrigate mainly Madhubani district. तो मधुबनी डिस्ट्रिक्ट को ये इरिगेट करता है। ठीक है, मैंने इरिगेशन सिर्फ शॉर्ट में नहीं बताया है, मैं डिफरेंट डिफरेंट जो कैनाल्स हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उनकी भी लिस्टिंग लेके आया हूं। प्लीज आप लोग बहुत ध्यान से इसके पीडीएफ पे एक नजर जरूर डालिएगा। ऑलराइट, चलिए, तो आपने देख लिया गंडक कैनाल की हमने बात की, वाल्मीकि नगर, सारण क्या, इसमें से दो निकलते हैं, सारण और तिरहुत कैनाल। सारण कैनाल सारण गोपालगंज सिवान को इरिगेट करता है, जबकि तिरहुत कैनाल मुजफ्फरपुर वैशाली और ईस्ट चंपारण के लिए है। Triveni canal Gandak river at Triveni से निकलता है, इस ये मेनली आपके वेस्ट चंपारण, पश्चिम चंपारण डिस्ट्रिक्ट को इरिगेट करता है। और कमला कैनाल ये आपका कमला रिवर से निकलता है दरभंगा में, जो कि मधुबनी डिस्ट्रिक्ट को इरिगेट करता है। ध्यान में रखिएगा ये सब कैनाल्स के बारे में। ऑलराइट, अब बात करेंगे हम इंडस्ट्रीज की। इंडस्ट्रीज में मेनली हम क्या देखेंगे कि कौन सी इंडस्ट्री कहाँ लोकेटेड है, इस सब चीजों के बारे में ज्यादा देखेंगे। इंडस्ट्रीज के मामले में जो हमारा स्टेट है वो कुछ हद तक, काफी हद तक पीछे रह गया है। वो फॉलो अप नहीं कर पाया, चाहे जो भी कारण रहा हो, लेकिन जो भी फिलहाल, हाल फिलहाल यहाँ पे इंडस्ट्रीज हैं उनके बारे में देख लेते हैं। अब धीरे-धीरे इस पे ध्यान दिया जा रहा है इंडस्ट्रीज पे कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा बिहार में बढ़ावा मिले। इंडस्ट्रीज की बात करेंगे तो देखिए most of the industries in Bihar are agro based. बहुत सारी जो कंपनियां हैं यहाँ पे एग्रो बेस्ड है, एग्रीकल्चर मेन ऑक्यूपेशन है लोगों का, तो जो इंडस्ट्रीज भी है ये भी आपका ज्यादातर एग्रो बेस्ड है, एग्रीकल्चर जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनके रिलेटेड है। जबकि यही अगर गुजरात होता तो गुजरात में आपको देखने को मिलता कि वो आपका मैक्सिमम जो चीजें हैं वो क्या हैं, केमिकल बेस्ड इंडस्ट्रीज देखने को मिलेंगी। केमिकल बेस्ड पेंट की कंपनी, फार्मास्यूटिकल की कंपनी, ये सारी चीजें आपको गुजरात में बहुत ज्यादा दिखेंगी। वहां पे केमिकल बेस्ड कंपनियां गुजरात में बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगी। ठीक है, the first sugar factory was established in 1904 at Marhaura. ध्यान रखिएगा, 1904 at Marhaura in the Saran district, which was also the first sugar mill in the country. तो कहां पे the first sugar factory was established in 1904 at Marhaura in the Saran district, which was also the first sugar mill, which was also the first sugar mill in the country. All right. Bihar state milk cooperative federation की बात करें, कॉन्फेड, इसके अलावा हमने शुगर मिल पे बात किया है कि प्रेजेंटली अगर प्रेजेंट में देखा जाए तो कितने मिल हैं, इस पे क्वेश्चन मैंने एमसीक्यू कराया है, 28 की हमने बात की थी, कितने, 28 की बात की थी। ठीक है, पहला 1904 at Marhaura in Saran district, which was also first sugar mill in the country. Present की बात करें तो 28 है। Bihar state milk cooperative federation Confed, इसकी अगर बात करें तो ये कब स्टैब्लिश हुआ था? मिल्क कोऑपरेटिव फेडरेशन 1983 में स्टैब्लिश हुआ था। Sudha brand is marketed by this Confed. Sudha brand, Sudha brand बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है बिहार में और it was marketed by this Confed. कौन सा? Bihar state milk cooperative federation द्वारा मार्केट किया जाता है सुधा। सुधा ब्रांड जो कि बहुत ही जाना माना घर घर तक पहुंचा हुआ ब्रांड है बिहार का। Tea industry in Bihar is mostly concentrated in Kishanganj district. अगर टी इंडस्ट्री की बात आती है तो कहां पे ज्यादातर से ये कंसंट्रेटेड है? आपका जो ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट पड़ जाता है किशनगंज, वहां पे। और किशनगंज एक और चीज के लिए क्या फेमस हो रहा है आपके? जूट प्रोडक्शन के लिए। जूट प्रोडक्शन के लिए भी आपका किशनगंज है। प्लस ये आपके टी, टी इंडस्ट्री की बात की जाए तो ये कंसंट्रेटेड कहां पे है? किशनगंज एरिया में है। ऑलराइट, इंडस्ट्रीज बिहार में बहुत ज्यादा डेवलप नहीं हो पाई हैं।
सब आपको एग्रो बेस्ड ही दिखने को मिलेंगी। अब कौन सा एरिया किसके लिए फेमस है वो भी चीज आप धीरे-धीरे देखेंगे। अगर भागलपुर रीजन की बात की जाए तो it has great potential for silk industry. Silk की बात आती है तो भागलपुर एरिया का नाम खटाक से दिमाग में आना चाहिए सिल्क के लिए भागलपुर। अगर जूट पार्क की बात करें तो देखिए एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर या आप कह लीजिए न्यूज है, jute park is being set up at Maranga. कहां पे भाई? Maranga in the Purnia district. अब जूट पार्क की बात आएगी, जूट पार्क की अगर बात आती है और आप लोग आंसर में किशनगंज लिख देते हैं तो ये आपका गलत हो जाएगा। जूट पार्क अगर मारंगा की बात आती है तो ये कहां पे लोकेटेड हो रहा है? ये आपके Purnia district, Purnia district answer हो जाएगा। कौन सा? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट। तो ऐसे सब, भले किशनगंज भी प्रोडक्शन में काफी आगे है, बट ये जूट पार्क कहां पे सेटअप हो रहा है? Maranga in Purnia district. Leather industry की बात की जाए तो ये कहां पे कंसंट्रेटेड है? मुजफ्फरपुर एंड मोकामा। मुजफ्फरपुर और मोकामा में आपका लेदर इंडस्ट्री कंसंट्रेटेड है। Due to only a few working industry, most of the raw, raw material find a way to Kolkata, Kanpur and Chennai. अब देखिए रॉ मटेरियल तो है लेकिन उससे प्रोडक्ट बनाने के लिए इंडस्ट्रीज ही कम है। मान लीजिए अगर लेदर की बात की जाए तो लेदर काफी ज्यादा है लेकिन भाई इंडस्ट्री कम है। ऐसा जनरली होता है कि मजा कब आता है कि भाई इंडस्ट्रीज है, रॉ मटेरियल कम पड़ रहा है या फिर मतलब हम प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं, बल रॉ मटेरियल की कमी से तो बात और होती है। यहाँ पे रॉ मटेरियल तो एक्सेस में है पर उसे बनाने की इंडस्ट्री की कमी है, तो फिर ये निकल जाता है रॉ मटेरियल कहाँ चला जाता है? कोलकाता जो कि नजदीक में है, कानपुर और चेन्नई की ओर ये रॉ मटेरियल डाइवर्ट हो जाता है। तो इंडस्ट्रीज का बहुत स्कोप है बिहार में, ऐसा नहीं है। और जैसे गवर्नमेंट स्टेप्स ले रही है, अगर बढ़िया से पुश किया जाए तो आपको बढ़िया बढ़िया इंडस्ट्रीज आगे भी देखने को मिल सकता है। ठीक है जी, बिल्कुल अशफाक जी, मरौरा मैंने आपको जैसे बताया था कि स्पेलिंग्स इधर उधर होते रहते हैं, वही चीज आप लोग मरौरा जरूर ध्यान रखिएगा। मरौरा सारण डिस्ट्रिक्ट 1904 में इस्टेब्लिश हुआ था ये शुगर मिल, ऑलराइट। और काफी जगह पे काफी इस यहाँ इवन तो आपको पता है हमारे जहां पे मैं रहता हूं वहां से नजदीक में डालमिया नगर पड़ा है, ठीक है, डालमिया नगर वो भी बंद हो चुका है। वहां पे काफी बढ़िया से कल कारखाना चल रहा था, लेकिन फिर लूट पाट ये वो प्रॉब्लम, यूनियन बाजी, पता नहीं क्या क्या वहां पे हुआ कि वो भी फिर उसको वो भी बंद हो गया था। हालांकि बंद तो जब मेरा बर्थ हुआ तो वो, वो जो एरिया है वो एरिया में इंडस्ट्रीज वगैरह काम नहीं कर रही थी। आज भी मैं उस रास्ते गुजरता हूँ या कभी देखता हूँ तो यही फील होता है कि अरे यार बताओ इंडस्ट्रीज डालमिया नगर भी इधर इस्टेब्लिश था पूरा पूरा, ये इसमें भी कुछ काम वाम नहीं हो रहा है, इसको भी मतलब चीज़ें कई जगह यहाँ पे शुरू हुई, लेकिन कहीं ना कहीं कहीं गवर्नमेंट का मनसा तो कहीं पब्लिक का मनसा, कहीं ना कहीं लैक कर गया हम लोग, जिसकी वजह से इंडस्ट्रियल सेटअप यहाँ पे प्रॉपर वे में नहीं हो पाया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अब Bihar industrial area development authority BIADA के बारे में बात कर लेते हैं। Bihar industrial area development authority BIADA के बारे में हम लोग थोड़ा सा नजर डालते हैं इस टॉपिक पे भी। कब ये कंस्टिट्यूट हुआ था? It was constituted under Bihar industry area development act. It was constituted under act of BIAD, Bihar industrial area development act 1974 to promote industrialisation in Bihar. Bihar में इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रमोट करने के लिए बियाडा का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। Bihar industrial area development act 1974, सोचिए कितना पहले हुआ था, फिर भी अभी चीजें सही नहीं हो पाई हैं। To promote industrialisation in Bihar state. It has four regional offices. Regional offices कहां कहां पे हैं? पटना, दरभंगा, मुजफ्फरपुर एंड भागलपुर। चार जगह पे रीजनल ऑफिसेज किसकी हैं? Bihar industrial area development authority BIADA की। ऑलराइट, पटना में है, दरभंगा में है, मुजफ्फरपुर में है और भागलपुर में। क्वेश्चन आ सकता है कि बियाडा का रीजनल ऑफिस इनमें से कहां नहीं है। अगर इस ऑप्शन में रोहतास डाल दे या फिर गोपालगंज डाल दे तो आपका, या फिर गया डाल दे तो वो गलत हो जाएगा कि गया वया में नहीं है। बस चार जगह है, पटना, दरभंगा, मुजफ्फरपुर और Bhagalpur. Bharat wagon and engineering company limited is a PSU located in Mokama. Important points जो है थोड़ा देखते चलिए। Bharat wagon and engineering company limited is a public sector है, ये पीएसयू है, लोकेटेड कहां पे है ये? मोकामा में। और ये क्या बनाता है? रेल वैगन्स की मैन्युफैक्चरिंग करता है, रेल वैगन्स की। बरौनी, इसके बारे में कई बार क्वेश्चन आता है, बरौनी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने भी एमसीक्यू में पूछा था। बरौनी रिफाइनरी की बात की जाए तो it is located in Begusarai. Begusarai में आपकी बरौनी रिफाइनरी लोकेटेड है। It was established in 1964 with the help of USSR, जो प्रेजेंट रसिया है, प्रेजेंट रसिया उस समय 64 में ये रसिया नहीं था, ठीक है, सोवियत यूनियन था, तो उसी यूएसएसआर के हेल्प से बरौनी रिफाइनरी, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। अगर बात की जाए बरौनी रिफाइनरी की तो बेगूसराय में लोकेटेड है और उन्नीस में स्टैब्लिश हुआ था। किसके हेल्प से? रसिया नहीं कहेंगे, यूएसएसआर कहेंगे, क्योंकि उस समय यूएसएसआर का बाइफर्केशन वगैरह मतलब डिसइंटीग्रेशन नहीं हुआ था, बाद में जाके ये टूटा। तो 1964 में with the help of USSR। It is owned by Indian Oil Corporation. किसके द्वारा ये ओन किया गया है? आईओसी, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन इसको ओन करती है, IOC. And it receives oil from, ये देखिए, ये ध्यान रखिएगा कि इस रिफाइनरी में तेल कहां से आता है रिफाइन करने के लिए, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है बीपीएससी के प्रीवियस ईयर में। हो सकता है कि अगर कोई और टीचर इस पे प्रीवियस ईयर ना कराएं तो दूसरे सब्जेक्ट का भी मैं टाइम निकाल के एक बार चाहूंगा कि आप लोगों को करवा दूं, तो वहां ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो बरौनी रिफाइनरी बेगी, बेगूसराय में लोकेटेड है, वो तेल कहां से आए हुए तेल को रिफाइन करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका नुमलीगढ़ ऑयल फील्ड आसाम, ठीक है, Numaligarh oil field located in Assam. Numaligarh oil field जो आसाम में लोकेटेड है, वहां से जो तेल आता है उसको कहां रिफाइन किया जाता है? बरौनी रिफाइनरी में, जो कि बेगूसराय में स्थित है और स्टैब्लिश्ड हुई थी 1964 में यूएसएसआर की सहायता से, जिसका मालिकाना हक आईओसी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के पास है। ये पूरा एक स्टेटमेंट में है जिसमें बरौनी के रिलेटेड सारे इंफॉर्मेशन बरौनी ऑयल रिफाइनरी के रिलेटेड हैं। तो सारे चीज जो भी देखिए, जैसे बेड़ा के बारे में भी हमने पढ़ा, मैं बहुत डीप में नहीं जा रहा हूं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपके सामने लाने की कोशिश कर रहा हूं, जहां से क्वेश्चन बनते हैं। बहुत डीप में तो जाएंगे तो 30 अप्रैल क्या अगले 30 अप्रैल तक भी पेपर होगा तो हम खत्म नहीं कर पाएंगे। सेल्फ स्टडी करें चाहे कुछ करें, अगले 30 अप्रैल तक भी हम पूरा ना कर पाएंगे, है ना। जितना इंपॉर्टेंट है वो सारी चीजें मैं लाने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। तो प्लीज ध्यान से आप लोग भी साथ दीजिए। नुमलीगढ़ पे चूंकि क्वेश्चन मैंने देखा था उसको भी इंक्लूड किया मैंने। अब हम बात करते हैं कौन सा जगह किस इंडस्ट्री के लिए फेमस है, कौन सा जगह, कौन सा बिहार में डिस्ट्रिक्ट वगैरह या एरिया है जो पर्टिकुलर किस चीज के लिए फेमस है। तो देखिए आपका मोकामा की बात की जाए तो रेल वैगन के बारे में अभी हमने देखा, लेदर और रेल वैगन के रिलेटेड आपका मोकामा है। किसके related? Leather and rail wagons. Digha, Digha की बात की जाए तो ये लेदर और बियर के लिए, लेदर और बियर के लिए। बिहटा की बात की जाए तो शुगर के लिए फेमस है।
पटना की बात की जाए तो क्रैकर्स और कॉटन टेक्सटाइल, क्रैकर्स जो आपके पटाखे हैं और कॉटन टेक्सटाइल, कौन सा एरिया किस चीज के लिए है फेमस वो थोड़ा देख रहे हैं। भागलपुर की अगर बात की जाए तो टसर सिल्क के लिए फेमस है। टसर सिल्क बड़ा मतलब वो ट्रांसपेरेंट सा होता है, मैंने भी शौक शौक में जब इसके बारे में देखा होगा तो येलोइश हल्का गोल्डन टाइप के कलर में था और मैंने भी इससे शर्ट वगैरह बनवाया था, <clears throat> ठीक है। तो मुझे वो एक्सपीरियंस है कि भाई टसर सिल्क मैंने यूज किया हुआ है पर्सनल लेवल पे। ऐसे टसर सिल्क के लिए भागलपुर। मुंगेर की बात की जाए तो गन और सिगरेट के लिए फेमस है। मुंगेर आपके गन और सिगरेट के लिए फेमस है। गया देखिए शुगर, लैक, कॉटन टेक्सटाइल और लेदर के लिए फेमस है। ये एक नजर आप लोग को डालना जरूरी है। डुमरांव कॉटन टेक्सटाइल और लालटेन, जब बिजली नहीं पहुंची थी गांव-गांव तक तो लालटेन का बहुत ज्यादा यूज हुआ करता था, तो उसी लालटेन के लिए फेमस कौन सा है आपका? डुमरांव। डुमरांव रियासत भी रही है, रियासत भी, राजशाही परिवार भी डुमरांव में रहा है भाई। बिहार शरीफ की बात की जाए तो टोबैको, दरभंगा आपका पेपर के लिए। समस्तीपुर की बात करें तो पेपर मिल और शुगर की यहां पे आ जाती है बात। कटिहार चूंकि वेस्ट बंगाल से लगा हुआ है तो जूट तो वहां पे आना ही आना है, जूट हो गया। और ये आपका मैच स्टिक, मैच स्टिक के लिए। अभी मैंने डालमिया नगर की बात की थी, डालमिया नगर जो कई बार मैं विजिट कर चुका हूं, ये सीमेंट के लिए, सीमेंट के लिए। और हाजीपुर, हाजीपुर की बात की जाए तो प्लाईवुड, ये जो दरवाजे उरवाजे प्लाईवुड के बनते हैं उसके लिए फेमस है। Alright, Mokama leather rail wagon, Digha famous है लेदर बियर के लिए, बिहटा में शुगर, पटना की बात की जाए तो क्रैकर और कॉटन टेक्सटाइल, भागलपुर टसर सिल्क, मुंगेर में गन और सिगरेट के लिए फेमस, गया की बात करें तो sugar, lac, cotton textile and leather, Dumraon cotton textile लालटेन के लिए फेमस है, बिहार शरीफ आपका टोबैको के लिए, दरभंगा पेपर के लिए, समस्तीपुर पेपर मिल और शुगर के लिए, कटिहार जूट और मैच स्टिक के लिए, डालमिया नगर सीमेंट, हाजीपुर प्लाईवुड के लिए फेमस है। शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खान बिलोंग टू, जी बिल्कुल गया पे माइका भी आप लोग ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। और शोरा, ये सब जो मिनरल्स वाला माइका वाइका का है ना, वहां पे भी हम आएंगे तो आयुष जी वहां भी आपको डिटेल्स देखने को मिलेंगी, जो मिनरल्स विनरल्स वाले में घुसेंगे हम लोग, ठीक है। ये जो आप शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खान जी की बात कर रहे हैं, बिल्कुल वो वहीं से बिलोंग करते थे, फिर बनारस में इन्होंने पूरा अपना व्यतीत किया जीवन और इनको बहुत ही रिस्पेक्ट से देखा जाए। बनारस में मतलब मौका मिला था जब इनके डेथ से पहले, बस एक कुछ जगहों पे मैं हल्का फुल्का लक्की रहा हूँ कि किसी दोस्त के सहारे या कोई भैया भैया हैं तो मिलने का मौका मिल गया भाई ऐसे। तो ये चीज़ें बिस्मिल्लाह खान जो हैं इनका, इनके भी दर्शन हुए हैं, क्योंकि प्रॉपरली मैं बनारस में सिंस 2003 रह रहा हूँ तो इसमें थोड़ा सा लक्की हूँ। उनका नाम आपने टाइप किया तो मैं तुरंत मुझे थोड़ा याद आ गया, ठीक है। बाकी मिनरल्स, एनर्जी रिसोर्सेज, वहां पे भी जब चीजों को देखेंगे तो जैसा आयुष जी कमेंट कर रहे हैं वो सारी चीजें भी आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। और भी कुछ जहां से मिलता है इनपुट किया जाएगा। अब थोड़ा नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की बात की जाए। नेशनल पार्क और अभी समय इक्यावन हो गया है, इक्कीस बज के इक्यावन मिनट यानी नौ बज के इक्यावन मिनट हो गया है। अब ये जो बात करेंगे हम लोग नेशनल पार्क और wild life sanctuaries in Bihar की, मैं इतना बताते चलूं कि सिर्फ ये नहीं मैं बताने वाला हूं कि फलाना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी फलाने डिस्ट्रिक्ट में नहीं, थोड़ा सा हर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में हल्का फुल्का डिटेल लेते हुए चला जाएगा, ठीक है। नहीं तो एक सिर्फ टेबल प्रोवाइड करा दूं, वो टेबल मेरे पास पड़ा भी होगा, देखिए। हालांकि ये आप लोगों को बार बार थोड़ा सा याद दिलाने के लिए बीच बीच में ये कभी कभी इस व्यक्ति का पिक्चर फोटोग्राफ आ जा रहा है पीपीटी स्लाइड में, याद दिलाने के लिए कि आज से ध्यान में रखिएगा तेरह तारीख का डेट तेरह फरवरी ग्यारह बजे, ठीक है। तो इरिटेट मत होइएगा अगर बीच बीच में ये स्लाइड फ्लैश हो जा रही है तो, ठीक है। चलिए देखिए कितना बढ़िया से यहां पे इनपुट हो रहा है आयुष जी द्वारा। नोनिया विद्रोह रिलेटेड टू शोरा प्रोड्यूसर, ऐसे ही एक विद्रोह का याद आया, जस्ट ऐसे देख रहा था तो कि एक ध्यान रखिएगा मुजफ्फरपुर में एक लोटा विद्रोह भी हुआ था। लोटा विद्रोह मुझे याद आ रहा है, मतलब कहीं-कहीं ये चीजें मिस हो जाती हैं या हम उसको हमारे नजरों के सामने से नहीं गुजरती हैं, लेकिन मैंने कहीं लोटा विद्रोह के बारे में भी एक बार कुछ देखा था जो मुजफ्फरपुर की बात हो रही थी वहां पे। देखिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज मैं इस वे में कराऊंगा, ऑलराइट। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है मैं इस वे में थोड़ा डिटेल लेते हुए चलूंगा और डिटेल तरीके से कराऊंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में, ठीक है। अभी थोड़ा हमारे पास समय की कमी है तो मैं बस एक बार आपको पढ़ के बता देता हूं चीजों को एक बार। जी बिल्कुल, लोटा विद्रोह, ठीक है। तो एक बार ये मैं पढ़ के बता दे रहा हूं, हो सकता है आपको नहीं दिख रहा हो, मैं प्लेस के बारे में बता दे रहा हूं और इसकी डिटेल स्टडी हम लोग कल किया जाएगा, ठीक है। मैं सिर्फ इतना नहीं चाहता हूं कि खाली जगह का नाम बता दूं, मैंने जैसे आपने देखा अभी आपके नजरों के सामने से स्लाइड गुजरी होगी, मैं हर एक के बारे में थोड़ा डिटेल कराते हुए चलूंगा जो कल मैं कराऊंगा। अभी एक बार नाम पढ़ लेते हैं। वाल्मीकि नेशनल पार्क की बात की जाए, यहां पे अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो सुन लीजिएगा। वाल्मीकि नेशनल पार्क आपके वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में है, कहां पे है? वाल्मीकि नेशनल पार्क की बात की जाए तो वेस्ट चंपारण। वाल्मीकि वन्य प्राणी सेंचुरी सेम वेस्ट चंपारण। भीम बांध सेंचुरी की बात की जाए तो मुंगेर में लोकेटेड है। आपका पंत वन्य प्राणी सेंचुरी नालंदा में लोकेटेड है। Kaimur sanctuary Rohtas, Gautam Buddha bird sanctuary आपके गया में, उदयपुर वन्य प्राणी सेंचुरी वेस्ट चंपारण में, Nagi dam bird sanctuary Jamui में, Nakti dam bird sanctuary again Jamui में, विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी भागलपुर में और कंवर झील बर्ड सेंचुरी बेगूसराय में लोकेटेड है, ठीक है। बरलिया झील सलीम अली जुब्बा साहनी बर्ड सेंचुरी आपका वैशाली में है और कुशेश्वर स्थान बर्ड सेंचुरी आपका दरभंगा में है। प्लेसेस इस वे से मैंने टेबुलर फॉर्म में आपको दिया हुआ है, बस शो अप होगा। करंट अफेयर की क्लास आपकी दस बज के पंद्रह मिनट से है, ठीक है, दस बज के पंद्रह मिनट से है और उसको मैं, मेरे पास थोड़ा सा परमिशन है कि ग्यारह, दस से ग्यारह ही नहीं, दस सवा दस से स्टार्ट करूंगा और ग्यारह सवा ग्यारह तक चलेगा, क्योंकि अप्पू सर छुट्टी पे हैं तो दस पंद्रह मिनट अगर आगे उधर बढ़ जाता है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अप्पू सर छुट्टी पे गए हुए हैं, उनके आ, मतलब फैमिली में मैरिज वगैरह है, तो मैं दस पंद्रह मिनट बढ़ा लूंगा तो दिक्कत नहीं होगी। बस इतना बता दे रहा हूं कि मैंने प्लेसेस बता दिए, ठीक है, आप लोगों को प्लेसेस बता दिए। अब कल जो हम लोग देखेंगे, कल हम लोग पूरा देखिए, ये जो मैं आप लोगों के लिए डिटेल बना के लाया हूं, हर सेंचुरी पे थोड़ा थोड़ा डिटेल बना के लाया हूं, वो भी हम लोग देखा जाएगा। ऑल राइट, सिर्फ ऐसा नहीं किया जाएगा कि सिर्फ जगह का नाम हम पढ़ लिया जाए हो गया, थोड़ा बहुत डिटेल जानना जरूरी है, यह आपको भी पता है। और मैं जैसे इरिगेशन में भी चाहता हूं तो सिर्फ इरिगेशन की बात कर लेता, लेकिन वहां कैनाल के नाम भी मैंने पढ़ाए, तो जितना देखिए हो सकता है मुझसे पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो कल डिटेल पढ़ेंगे, आज बस मैंने मोटा मोटी नाम बता दिया और मैं आपसे मिलूंगा अभी दस बज के एग्जैक्टली दस बज के पंद्रह मिनट पे हमारा करंट अफेयर का शो स्टार्ट होगा। करंट अफेयर में जरूर जुड़िएगा, पहले हम लोग करंट अफेयर देखेंगे और लास्ट में दस बारह क्वेश्चन है जिसके जवाब आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये चीज भी आप ध्यान में रखिएगा। मिलता हूं मैं आपसे ब्रेक के बाद सवा दस बजे और कल हमारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वाला पार्ट कंप्लीट होगा। उसके आगे हम लोगों को क्या देखना है, मिनरल्स भी हम देखेंगे। मिनरल्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो जाएगा तो फिर हम मिनरल्स में बढ़ेंगे कि भाई कहां पे कौन सा मिनरल्स वगैरह फेमस है। ऑल राइट, चीजें सब कराऊंगा, दोनों बजट कराऊंगा, बस निश्चिंत रहिए। गणित कुमार, आयुष जी, शेखर जी, फन एकेडमी, आप लोग जो भी जो भी ऑफलाइन कमेंट देते हैं, अशफाक जी, वो सब पता होता है, सब मैं डायरी में नोट कर रहा हूं कि आप लोगों को क्या क्या कब कराऊंगा, कैसे कराऊंगा, ठीक है। चलिए मिलता हूं मैं आप लोगों से सवा दस बजे, तब तक के लिए ब्रेक ले लीजिए, फिर सवा दस से करंट अफेयर स्टार्ट किया जाएगा। All right.